Hello students, welcome back to our online classes. बच्चों, हमने अपने प्रीवियस क्लास में डिस्कस करा था कि कैसे जो भी एसिड्स एंड बेसिस होते हैं उसको हम कैसे इंडिकेट करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर्स के थ्रू। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। What is universal indicators? It is a mixture of several indicators. It show different colour, different concentration of H plus ions in solution. pH scale होता है। पीएच स्केल क्या होता है इसके बारे में हम थोड़ा सा पहले जान लेते हैं। A scale of measuring H plus ions, ये क्या करता है, जो भी H plus ions हैं उनको मेजर करने में हमारी मदद करता है। Okay, P in pH stand for, जो पीएच के अंदर जो P है उसे हम बोलते हैं potence. Okay, it is a German word, इसका मीन होता है पावर। क्या होता है इसका mean? Power. Okay, P means, P stand for mainly हम कह सकते हैं पावर। ओके, पीएच जो होगा जब क्या होगा, सेवन होगा, तो उस टाइम हमारा जो सॉल्यूशन होगा वो न्यूट्रल सॉल्यूशन होगा। जब भी पीएच क्या आएगा, सेवन आएगा, तो वो हमारा न्यूट्रल सॉल्यूशन होगा। जब पीएच लेस देन सेवन होगा, जब पीएच क्या होगा, लेस देन सेवन होगा, तो that will be acidic solution, उसे हम बोलेंगे एसिडिक सॉल्यूशन। पीएच वैल्यू सेवन से कम होगी तो। pH value, when the pH value is more than seven, then that solution will be basic solution, उसे हम बोलेंगे बेसिक सॉल्यूशन। जैसे कि यहाँ पर बना हुआ देख रहे होंगे आप, strong acids and weak acids. जो स्ट्रॉन्ग एसिड्स है उसमें आप देख रहे होंगे कौन-कौन से एग्जाम्पल्स है, H C L, H two S O four, H N O three, these are the strong acids. Okay, now C H three C double O H, it is a weak acid. H two C O three, this is also a weak acids. Okay, now we will talk about weak bases and strong bases. In our previous videos we already discussed about weak acids and strong acids, strong, uh, weak bases and strong bases. Now weak bases are N H four O H, it is a weak base, N A O H, K O H, C A O H two, it is a strong base. Okay, on diluting an acid pH increase. जब हम क्या करते हैं, आप देखेंगे ये क्या है, this, this is natural indicator. जो पीएच है, पीएच जब क्या होगा, सेवन होगा, pH when pH will be seven, तो वो होगा न्यूट्रल। ओके, जब पीएच, पीएच की वैल्यू एसिड में सेवन से कम होगी तो वो क्या होगा, वो बहुत ज़्यादा एसिडिक होगा। और जब वो, वो नेचर में कैसा होगा, वो एसिडिक होगा। और जब उसकी value pH value will be greater than seven and between fourteen, तो then it will be basic in nature. वो नेचर में कैसा होगा, बेसिक होगा। ऐसे ही जब हम बात करेंगे H प्लस आयोन्स देने की, तो जिनके इंडिकेटर्स में, अ, पीएच वैल्यू 0 से 7 के बिटवीन होती है तो उनमें H प्लस आयोन्स की जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होती है, वो ज़्यादा मात्रा में H प्लस आयोन्स हमें गेन करेगा। एंड जब उसकी वैल्यू 7 से 14 के बीच में होगी तो उसमें H प्लस आयोन्स जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। Okay, importance of pH values in our daily life. हम कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, जैसे plant and animals are pH sensitives. Okay, our body work within the pH range, वो है 7 से 7.8। When pH of rain water is less than 5.6 it is called acid rain. जब क्या होता है, कहते हैं ना एसिड रेन। एसिड रेन क्या होता है कि जब रेन जो आता है, रेन के वाटर की जब हम पीएच वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो वो वैल्यू 5.6 से जब कम आएगी तो हम उसे बोलते हैं this is acidic rain. Okay, क्योंकि जो हमारा एयर है, एयर में बहुत सारे टाइप्स के एसिड्स होते हैं, केमिकल्स होते हैं। जो पहली, अ, जो बारिश होती है मौसम की, जो विंटर या जब भी बारिश होती है, बारिश की जो पहली बारिश होती है उसका जो रेन होता है वो काफ़ी ज़्यादा एसिडिक होता है। नाउ सेकंड एग्जांपल हम देखें अपनी डेली लाइफ में, that is pH of the soil. हम जो सॉइल है, सॉइल की भी पीएच वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। Plant required a specific pH range of their healthy growth. जो प्लांट्स है उनको भी क्या चाहिए बच्चों, उनके हेल्दी ग्रो के लिए एक अच्छे रेंज की पीएच वैल्यू चाहिए होगी। तो सॉइल का पीएच वैल्यू भी देखा जाता है कि कहीं वहाँ का सॉइल ज़्यादा एसिडिक तो नहीं है। जहाँ का सॉइल ज़्यादा एसिडिक होगा वहाँ प्लांट अच्छे से ग्रो। जो बच्चों हमारे importance of pH in daily life जो है हमारी एवरीडे लाइफ में हमने अभी दो चीज़ों में डिस्कस करा। इसके तीसरे पॉइंट और, और भी पॉइंट्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। बच्चों वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching this video.